So hello friend, welcome back. आज हम बात करेंगे preparation of Phenol की। हम बेंजीन लेते हैं और इस बेंजीन का रिएक्शन आप कंसंट्रेटेड एच एन ओ थ्री के साथ कराते हो। जब आप हीट करते हो कंसंट्रेटेड एच एन ओ थ्री के साथ बेंजीन को तो मिलता है नाइट्रोबेंजीन। नाइट्रोबेंजीन। तो हमने बेंजीन का रिएक्शन कंसंट्रेटेड एच एन ओ थ्री से कराया तो हमने पाया नाइट्रोबेंजीन। अब देखो, अब इस नाइट्रोबेंजीन का हम क्या करेंगे, फर्दर रिडक्शन कराएंगे एच टू पी डी। अब इसका रिडक्शन कराएंगे तो मिलेगा एनिलीन। रिडक्शन से क्या होगा, O two N H two में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका नाम है एनिलीन। अब हम फर्दर क्या करेंगे, इस एनिलीन का रिएक्शन कराएंगे N A N O two plus H C L. अब बनेगा एक सॉल्ट बनेगा। ये reaction of halo alkane and halo arene chapter में पढ़ चुके हो। N two C L, N two plus C L minus, इसका नाम है diazonium salt, diazonium salt. अब इसका फर्दर, फर्दर इसको आप वाटर के साथ अगर हीट कर देते हो तो एन टू क्या होगा, गैस के फॉर्म में निकल जाएगा। एन टू ये क्या है, गुड लिविंग ग्रुप है, गैस निकल जाएगा, एच सी एल निकल जाएगा, बनेगा क्या, Phenol बन जाएगा। तो ये तो हमारा हुआ मेथड नंबर वन। तो हमने क्या किया, बेंजीन, बेंजीन का रिएक्शन कंसंट्रेटेड एन ओ थ्री से कराया तो नाइट्रोबेंजीन मिला। उसका फर्दर हमने क्या किया, रिडक्शन कराया तो एनिलीन मिला, जिसका फर्दर हम N A two, N A N O two S C L से रिएक्शन कराया तो diazonium salt मिला, जिसको वाटर के साथ अगर हम हीट करते हैं तो हमको Phenol प्राप्त होता है। अब देखो, अगर इसी diazonium salt का हम reaction C U two, C U two C L two से कराते हो तो पाओगे आप क्लोरोबेंजीन। ये reaction of haloalkane and haloarene chapter में पढ़ चुके हो, तो इसको बोलोगे क्लोरोबेंजीन। अब देखो, अब इस हम क्लोरोबेंजीन का रिएक्शन अगर सोडियम हाइड्रोक्साइड से कराते हैं तो आप पाओगे ओ एन ए, ये माइनस है प्लस, इसको बोलते हैं क्या, सोडियम फिनॉक्साइड, एक है सोडियम फिनॉक्साइड, एक सॉल्ट बनता है सोडियम का, इसका नाम है सोडियम फिनॉक्साइड। अब इसका फर्दर आप अगर आप एसिडिक मीडियम में इसका रिएक्शन कराते हो एसिड से तो आपको मिलता है Phenol, तो Phenol मिल गया। तो हमने देखा गाइज बेंजीन, बेंजीन को पहले हम किसमें कन्वर्ट कर रहे हैं, एनिलीन में, then N two C L में। अगर एन टू सी एल आप जब diazonium salt बना लेते हो, अगर आप डायरेक्टली अगर हीट करते हो तो Phenol बनता है, या अगर further C U two C L two से रिएक्शन कराते हो क्लोरोबेंजीन पाते हो, देन आप सोडियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्शन कराते हो तो सोडियम फिनॉक्साइड आयन मिलते हैं, सॉरी सोडियम फिनॉक्साइड मिलता है, जिसका आप फर्दर एसिडिक मीडियम में रिएक्शन कराते हो तो आपको Phenol मिलता है। अब देखो दूसरा कंडीशन क्या हो सकता है, आप बेंजीन ले लो, बेंजीन का रिएक्शन कराओ H two S O four से। अब H two S O four से रिएक्शन करा दिए, बनेगा क्या, benzene sulphonic acid, S O three H, benzene sulphonic acid बना। अब फर्दर आप इसका रिएक्शन करा दो एन ए ओ एच, अब सोडियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्शन कराओगे तो आप क्या पाओगे, सोडियम फिनॉक्साइड सेम पाओगे। फिर आप इसका अगर एसिडिक मीडियम में रिएक्शन कराओगे तो क्या बनेगा, Phenol बनेगा। तो ये मेथड वन लिख लो, ये तुम्हारा मेथड नंबर टू है and this one method number three है। तो आप इसको क्या कर सकते हो, कोरिलेट कर सकते हैं। हमने क्या किया, बेंजीन लिया, बेंजीन से नाइट्रोबेंजीन बनाया, रिडक्शन किया तो एनिलीन बना, उसका N A N O T S C L से रिएक्शन कराया तो diazonium salt बना। अगर वाटर के साथ आप हीट करते हो तो Phenol बनेगा, C U T C L two से रिएक्शन कराओगे तो क्लोरोबेंजीन मिलेगा, जिसका फर्दर सोडियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्शन कराओगे तो एक सॉल्ट बनेगा सोडियम का, जिसका अगर आप एसिडिक मीडियम में मान लो एच सी एल से रिएक्शन कराओगे तो Phenol बनेगा। दूसरा केस क्या हो सकता है, आप बेंजीन ले लो, H T S O four से रिएक्शन कराओगे तो बनेगा क्या, बेंजीन सल्फोनिक एसिड बनेगा, जिसका फर्दर आप सोडियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्शन कराओगे तो आप पाओगे सोडियम फिनॉक्साइड, जिसका फर्दर आप एच प्लस से अगर रिएक्शन कराते हो तो आपको Phenol मिलता है। तो एक साइकिल है, इससे आपको इजीली समझ में आ गया होगा। अब एक जो हमारा मेथड नंबर फोर है cumene से, ये मेथड नंबर फोर होने वाला है। अब देखो cumene का पहले आप स्ट्रक्चर बना लो, बेंजीन है ये, C single one H C H three and this is also C H three, एक cumene है, इसका कराते हैं ऑक्सीडेशन, ओ टू ले लो। अब इस ऑक्सी-, ऑक्सीजन को क्या करो, इस कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में डाल दो, तो तो ओ ओ एच इसके बीच में क्या करो, डाल दो। अब देखो ये बन गया क्या, ये cumene का एक परऑक्साइड बन गया। देखो बॉन्ड क्या है, इसको बोलते हैं परऑक्साइड बॉन्ड। अगर ऑक्सीजन के बीच में सिंगल बॉन्ड हो तो इसको बोलते हैं peroxide. C H three and this is C H three. अब इसका हम क्या करेंगे, इसको एसिडिक मीडियम में वाटर से रिएक्शन करा दो। तो अगर वाटर से आप एसिडिक मीडियम में रिएक्शन कराते हो, H प्लस वाटर के साथ आप रिएक्शन कराते हो तो मिलेगा आपको Phenol. और Phenol पाते हो और निकल क्या जाएगा, C H three C double bond O C H three.
तो गाइज हमने क्या देखा, cumene, एक cumene है, cumene का हम क्या कराते हैं, ऑक्सीडेशन कराते हैं, तो यहाँ पे बनता है एक परऑक्साइड कंपाउंड बनता है, जिसका फर्दर आप H plus H two O के साथ रिएक्शन कराते हो तो एसीटोन निकल जाएगा, एसीटोन जिसका नाम है एसीटोन, और ये Phenol आपको मिलेगा। तो गाइज आज के क्लास में इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट preparation method की बात करेंगे। तब तक के लिए bye bye and take care.